Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप किस तरह से Volkswagen ग्रुप की गाड़ी जैसे कि polo, vento या rapid डीजल में घर पे ही Alternator belt या poly v belt को change कर सकते हैं। ये जेन्युइन बेल्ट हमने बुडमो से मंगा रखा है, जिसकी कीमत है तकरीबन चार सौ पैंसठ रुपये। एक बात मैं जो सबसे पहले क्लियर करना चाहता हूँ वो है टाइमिंग बेल्ट और Alternator belt बिल्कुल ही डिफरेंट चीज़ है। Alternator belt बेसिकली इंजन की जो मेन पुली होती है उससे अल्टरनेटर और एसी के कंप्रेसर को कनेक्ट करता है और शेड्यूल के हिसाब से आपको हर सिक्सटी थाउजेंड किलोमीटर्स पे इसको change करना होता है। ये जो नीचे आपको पुली दिख रही है वो गाड़ी का अल्टरनेटर है। सबसे पहले जैक की हेल्प से आपको गाड़ी के राइट फ्रंट व्हील को निकाल के इस तरह से पत्थर रख देना है अपनी सेफ्टी के लिए, और फिर आपको T fifteen bit Torx screw driver की हेल्प से कुछ स्क्रूज खोलने हैं। ये सारे स्क्रूज आपको निकालने हैं ताकि हम इंजन के एरिया को एक्सपोज कर सकें। और कुछ स्क्रूज यहाँ बम्पर के नीचे भी होते हैं, उसे भी आपको खोलना है। ये हमारी मेन पुली है। तो जैसे कि आप अभी देख सकते हैं, हमने ये जो कवर होता है वो पूरा निकाल लिया है। इसे आपको कहीं संभाल के अच्छे से रख देना है। अब ये एरिया एक्सपोज हो चुका है, तो हम अब आसानी से इसे अब एक्सेस कर सकेंगे। अभी आपको ये जो सभी पुलीज है वो अच्छे से दिख रही होगी। बेल्ट की पोजीशन को आपको अच्छे से देख लेना है ताकि नया बेल्ट लगाते टाइम कोई कंफ्यूजन ना हो। ये बेल्ट का टेंशनर है जो बेल्ट को अपनी जगह पे अच्छे से जकड़ के रखता है। और इस बेल्ट में टाइमिंग बेल्ट की तरह कोई टाइमिंग करनी नहीं होती, यानी कि कोई स्पेसिफिक सेटिंग नहीं होता है, इसलिए आप आसानी से इसे रिप्लेस कर सकते हैं। टेंशनर को आपको इस तरह से सत्रह नंबर के टूल की हेल्प से क्लॉकवाइज घुमाना है, जिससे बेल्ट लूज़ हो जाएगा और आप इसे अपने हाथों से बाहर खींच सकते हैं।
तो इस तरह से आपको टेंशनर को लूज़ करके बेल्ट को बाहर खींच लेना है। इस काम के लिए आप अपने फ्रेंड की हेल्प ले सकते हैं ताकि कोई ज़्यादा दिक्कत ना आए। तो यह है हमारे पुराने बेल्ट की हालत। आप इसमें बहुत सारे क्रैक्स देख सकते हैं। अभी आपको गाड़ी के नीचे से बेल्ट को सबसे पहले अल्टरनेटर की पुली, उसके बाद एसी कंप्रेसर की पुली और लास्ट में मेन पुली के साथ कनेक्ट कर देना है। और सेम जैसे हमने बेल्ट को निकाला था वैसे ही टेंशनर को लूज़ करके नए बेल्ट को लगा देना है। लगाने के बाद आप बेल्ट को देख सकते हैं। गाड़ी को स्टार्ट करके आपको एक बार ज़रूर देखना है ताकि आपको बेल्ट की सही पोजीशन अच्छे से दिख सके। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you and special thanks to my friend Karan, जिसने मेरी इस वीडियो बनाने में बहुत हेल्प की।